Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. आज मैं आपसे इस वीडियो में 10 permanent super hardy plants share करने वाला हूँ, जो कि मैंने खुद एक्सपीरियंस किए हैं, जिन पे जो है summers, monsoon, winters, spring, autumn, किसी भी मौसम का कोई फ़र्क नहीं आ, पड़ता है। मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है, तभी मैं आपसे ये वीडियो शेयर कर रहा हूँ। तो वन बाय वन हम देखते हैं। तो सबसे नंबर वन पे जो है वो है ये फाइकस। फाइकस एक बहुत ही हार्डी प्लांट है। इसके लीव्स इतनी शाइनी होती है, लश ग्रीन होती हैं, और विंटर्स में जब मेरे सारे प्लांट्स मर रहे थे तो ये ऐसे ही बना रहा। इवन इसकी एक पत्ती भी मेरे पास पीली नहीं हुई। और इसका आप बॉन्साई अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट शेप्स आप देके कुछ भी इस प्लांट के साथ कर सकते हो, अलग-अलग शेप्स दे सकते हो। बहुत ही हार्डी प्लांट है। नेक्स्ट है हमारे पास शेफलेरा। शेफलेरा में वेरीगेटेड वैरायटी भी आती है, मैंने भी अभी रिसेंटली ऐड की है। लेकिन ये जो ग्रीन वाली है ना, ये बहुत ही ज़्यादा हार्डी है। मेरे पास ये काफ़ी सालों से है और इसे भी समर्स विंटर्स में कुछ भी नहीं होता है। और ये जो मैं मोस्टली आपसे प्लांट्स शेयर कर रहा हूँ ना परमानेंट, ये थोड़े शेड लविंग ही है, या आधे दिन की धूप में या सेमी शेड में आप इन्हें रखें, फुल डे की सनलाइट में ना रखें, फिर तो ऑब्वियसली प्लांट आपका ख़राब होगा ही होगा। लेकिन सीज़न की अगर बात करें तो कोई भी सीज़न ये जो प्लांट्स है आसानी से झेल जाते हैं और शेफलेरा को आप कटिंग से भी आराम से ग्रो कर सकते हैं। और नेक्स्ट जो प्लांट है वो है ये ड्रेसिना। ड्रेसिना की मेरे पास आ, चार पांच वैरायटीज़ तो होंगी। किसी भी वैरायटी को किसी भी मौसम में कुछ नहीं होता है। हाँ, थोड़े पत्ते नीचे से ख़राब होने लग जाते हैं, लेकिन अगर आप उन्हें हटा देते हो तो स्प्रिंग सीज़न में, समर्स में इनमें न्यू न्यू ग्रोथ होती है जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लगती है। प्लांट आपका मरता नहीं है, ख़राब नहीं होता है। तो ये वाला प्लांट भी मेरा बच गया है। ऊपर भी बाहर भी मेरे पास ड्रेसिना की काफ़ी सारी वैरायटीज़ हैं। पत्ते ज़रूर सूख जाते हैं एक्सट्रीम ठंड में या समर्स में, लेकिन प्लांट को कुछ नहीं होता है। और ये सुपर हार्डी परमानेंट प्लांट है जेड, जो कि एक सकुलेंट, हार्डी सकुलेंट की कैटेगरी में आता है। ये भी हर मौसम में डटा रहता है। कुछ लोग कहते हैं कि विंटर्स में ज़्यादा डॉर्मेंसी में जाता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, पत्ते अपने ये नीचे को गिरा देता है आ, अगर विंटर्स ज़्यादा होती हैं, स्टेम्स रह जाती हैं, लेकिन मेरे पास फिर भी हेल्दी तरीके से ग्रो होता रहता है। और अब देखिए जैसे समर्स आ रही हैं तो इनमें पत्तियाँ काफ़ी ज़्यादा आ रही हैं और प्लांट आपको देखने में ग्रीन लग रहा होगा। विंटर्स में थोड़े पत्ते इसके झड़ जाते हैं, थोड़ी ना स्टेम्स स्टेम्स हमें जो है देखने को मिलती हैं। पानी ज़्यादा कम हो जाए कुछ नहीं इस प्लांट को होता है। ये देखिए मैंने कुछ दिन पहले इसे शिफ्ट किया है छोटे कप से। अब आप देख सकते हो इसकी पत्तियाँ कितनी बड़ी हो गई हैं। ये थोड़ी अलग वैरायटी है जेड की, ओवल शेप में इसकी जो है लीव्स होती हैं। कम केयर में ज़्यादा ग्रीनरी ये प्लांट आपको देता है। और नेक्स्ट जो प्लांट है ये है एरिका पाम। विंटर्स में जब सारे प्लांट्स मेरा साथ छोड़ रहे थे तो ये एरिका पाम ऐसे ही हरियाली अपनी बिखेर रहा था। बस जैसे मैंने पहले भी बताया है, थोड़ी सी इन प्लांट्स को आप शेड में रखें तो कभी भी ख़राब नहीं होंगे। इन पे स्प्रे करें, पानी अच्छा डालें, हरे भरे रहते हैं। ये देखिए ये एरिका पाम की एक डॉफ वैरायटी है, टेबल पाम भी इसे कहते हैं। ये भी देखिए कितना हेल्दी ग्रो हो रहा है। विंटर्स में थोड़े से पत्ते, वो तो नेचुरल होता है, पत्ते इनके सूख जाते हैं, पीले हो जाते हैं। उन्हें कट करोगे तो स्प्रिंग समर्स में अपने आप ही ये प्लांट जो है आपको हरियाली देगा, अच्छा ग्रो होगा और आप इसे मल्टीप्लाई भी आराम से कर सकते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट है ये पीस लिली। पीस लिली के बारे में भी मैंने काफ़ी सुना है कि समर्स में विंटर्स में प्रॉब्लम करता है, लेकिन जिन प्लांट से मुझे एक्सपेक्टेशन थी कि वो विंटर्स में बने रहेंगे वो साथ छोड़ गए और इस प्लांट को कुछ नहीं हुआ। नीचे से कुछ पत्तियाँ येलो हुई, ड्राई हुई, लेकिन प्लांट हरा भरा ऐसे ही बना हुआ है। और अब आप देख सकते हो इसमें लीव्स कितने आ रहे हैं और प्लांट हमारा एकदम बुशी हो चुका है और लीव्स भी काफ़ी जो है शाइनी है। बस विंटर समर्स में इन्हें आप शेड प्रोवाइड करिए या सेमी शेड में रखिए, ओपन में ना रखिए विंटर समर्स दोनों सीज़न में, तो ये प्लांट्स अच्छे चलते रहेंगे। इसके साथ ही हमारा क्रिसमस ट्री है। क्रिसमस ट्री भी और अकेरिया भी इसे कहते हैं, बहुत ही एक Hardy permanent plant में आता है। खासकर जब आपका ये प्लांट थोड़ा मच्योर हो जाता है, बड़ा हो जाता है, तो इसके मरने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम हो जाते हैं। एक सकुलेंट टाइप में ये प्लांट आ जाता है, मैं मानता हूँ, क्योंकि लीव्स इसकी काफ़ी थिक होती हैं और ये भी काफ़ी Hardy प्लांट है। थोड़ा कॉस्टली मिलता है नर्सरीज़ में छोटा प्लांट भी इसका, लेकिन एक बार जब बड़ा हो जाता है तो इसे भी जो है मारना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और ये भी मेरे गार्डन में तीन सालों से है, तो इसे भी कुछ नहीं होता है, आराम से चलता रहता है कम केयर में। और नेक्स्ट जो प्लांट है आप देख सकते हो कितना ग्रीन है, ये है डॉलर प्लांट या पैनी वोट और कॉइन प्लांट भी इसे कहते हैं। ये भी ऐसे ही डटा रहता है हर सीज़न में आपके गार्डन में।
विंटर्स में थोड़ी पत्तियाँ येलो हो जाती हैं, लेकिन अगर आप इसकी कटाई छटाई कर देते हो तो समर्स आते ही, स्प्रिंग आते ही एकदम ये अपनी हरियाली बिखेरने लग जाता है, लश ग्रीन हो जाता है। पानी इसे अच्छा चाहिए समर्स में, स्प्रिंग में और विंटर्स में भी सॉइल चेक करके दें। नमी इसमें और पानी से भरा हुआ इसका पोट होना चाहिए। पानी की कमी ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पाता है। दो दिन भी अगर इसमें पानी स्किप हो जाता है, पत्ते एकदम मुरझा के नीचे को लटक जाते हैं। और नेक्स्ट है हमारे पास जनाडू, फिलोडेंड्रॉन की फैमिली से ये बिलोंग करता है। ये ये जनाडू में भी काफ़ी वैरायटी आती हैं, लेकिन ये वाली जो वैरायटी है मैंने देखी है बहुत ही ज़्यादा हार्डी है, इसे भी कुछ नहीं होता है। ये देखिए अभी इसमें नए नए पत्ते भी निकल रहे हैं नीचे से। और परमानेंट प्लांट है, बड़े पॉट में लगाते हैं, जैसे जैसे इसकी ग्रोथ होती है तो काफ़ी अच्छा इसका साइज़ हो जाता है। पत्ते भी काफ़ी इसके बड़े बड़े हो जाते हैं, छोटे पॉट में लगाते हैं प्लांट की ग्रोथ लिमिट में रहती है और पत्ते भी छोटे रहते हैं। और नेक्स्ट जो टेंथ नंबर पे है हमारे पास, लास्ट बट not least, वो है ये फर्न प्लांट। मैंने आपसे शायद दिखाया भी था, इसके पत्ते भी सारे विंटर्स में ब्लैक से हो जाते हैं, येलो हो जाते हैं, लेकिन घबराना नहीं है, सबकी स्प्रिंग सीज़न आने में कटिंग कर देनी है, हार्ड प्रूनिंग कर देनी है। तो इसके नीचे से ही ऐसे स्प्राउट होते हैं और जो नए नए पत्ते आप देख रहे हैं ये सारे नए पत्ते आए हैं। ऐसे ये देख रहे हैं ना, जैसे ये राउंड राउंड से ऐसे लगते हैं कोई इंसेक्ट है, लेकिन ये इसकी न्यू ग्रोथ होती है, नए पत्ते होते हैं और नियॉन कलर के ये पत्ते काफ़ी प्यारे लगते हैं देखने में। तो ये दस प्लांट्स हैं जो मैंने आपसे शेयर किए हैं, मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग काफ़ी हार्डी हैं, परमानेंट हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।